तो दोस्तों, आज की वीडियो होने वाली है Best Smart Watches Under 5000 अब मार्केट में या फिर ऑनलाइन आपको बहुत सारे option मिल जाते हैं, तो confusion होना भी जायज है कि आपको कौन सा smart watch buy करना चाहिए, तो इसी confusion को दूर करने के लिए मैं आज की वीडियो लेके आई हूँ, जहां मैं आपको 5 smart watch recommend करने वाली हूँ जो आप अभी के टाइम पे buy कर सकते हो अब देखो smart watch होना काफी जादा important हो जाता है, अगर आप जिम जाते हो वाक पे जाते हो, या फिर अपनी कोई और भी activities करते हो, तो उसके लिए health monitor करना काफी जादा important हो जाता है, और इसके लिए एक अच्छी smart watch होना भी काफी जादा जरूरी है तो आज मैं आपको जो भी smart watch recommend करने वाली हूँ, ये सारी चीज़े आपको उसके अंदर मिलने वाली है, तो वीडियो को जल्दी से वो है Firebolt 4G Pro, और ये वाली smart watch काफी जादा unique हो जाती है क्योंकि आप इसके अंदर physical 4G nano sim यूज कर सकते हैं इसके बाद ये जो smart watch है बिल्कुल phone की तरह आप इसको use कर सकते हैं अगर आपको instagram यूज करना है, social media यूज करना है bluetooth calling करनी है, तो वो सारी आप इसके अंदर कर सकते हैं easily, आपको phone की जोरत बिल्कुल भी नी पढ़ने वाली है, जब आपके पास यूज की वाली smart watch होगी तो, इस watch में आपको 4 color option मिल जाते हैं, different आपको straps में मिल जाते हैं, इसके पाद यहाँ पे आपको 2 multifunction आपको buttons मिल जाते हैं, यह जो watch है तो रेक्टांगुलर शेफ में, अगर आपको रेक्टांगुलर शेफ वाला watch जादा पसंद है तो आप इस watch को definitely buy कर सकते हैं, जो price range है, वो है 2499 और इस price range के according, आपको काफी चीज़े आपको देखने को मिल जाएंगी, जैसे कि आपको अपने fingertips में अराम से यूज कर सकते हैं multiple sports modes का option मिल जाते हैं, जो आप easily track कर सकते हैं, health monitoring है 400 damage की battery है, जहां पे आपको दो दिन का battery backup मिल जाता है इसके अलावा यहां पे आपको IP67 की rating भी मिल जाती है, और यहां पे आपको आप जो दूसरा smart watch है वो है noise की तरफ से, noise का color fit pro 5 max, जो की आता है rectangle shape में, 4-2 double line इसका price range है, plus यह आता है stainless steel के साथ, जो की इसका जो look है काफी अच्छा लगता है, features की बाद की जाएं तो यहां पे आपको race to wake up feature मिल जाता है, 600 nits की brightness है, 60 hertz का refresh rate है 7 days का आपको normal battery back up मिल जाता है, functional crown button है and dedication button भी दिये गया है, जिससे आप यहाँ पे sports modes को track कर सकते हो इसके अलावा यहाँ पे आपको 1.96 inches के एक AMOLED display मिल जाती है बाकी आपको यहाँ पे 100 से भी जादा आपको watch faces मिल जाते हैं, lower button customization है, जहाँ पे आप customize easily कर सकते हो, 5 emergency contacts को आप call भी कर सकते हो within a second, emoji supported है बाकी इसके अदर आपको Bluetooth calling भी मिल जाती है 100 sports modes का भी option दिया गया है तो इतने सारे आपको यहाँ पे features मिल रहे है और खासकर यह बात अच्छी है कि इसके अदर आपको AMOLED screen मिल रहे है, जिसकी वज़े से जो smart watch है वो काफी जादा अच्छी दिखती है और जितने भी हापे आपको specification दी गई है वो इस price को definitely justify करती है तो अगर आप भी अगर 5000 के अंडर अगर आप एक अच्छा smart watch देख रहे हैं noise का smart watch देख रहे हैं तो आप noise color fit pro 5 max को definitely consider कर सकते हैं अगर आपको रेक्टांगल शेप नहीं चाहिए तो यहां पर आपको राउंड शेप का भी आप चूस कर सकते हैं इस वाच के जो बॉड़ी है वो आपको मेटल बॉड़ी मिल जाती है इसके लावर यहाँ पर क्राउन बटन मिल जाता है पुश बटन है फो स्पोर्स मोर्स और यहाँ पर आपको 550 निट्स की ब्राइटेस मिल जाती है 300 अमेज के बैटरी मिल जाती है जो तो आर्स तक फुली चार्ज हो जाता है 1.51 के आपको अमलेट डिस्प्ले मिल जाती है साथ ही आपको ब्लुटूथ कॉलिंग का सपोर्ट मिल जाता है प्रीम मैटल डिजाइन है 100 से भी जादा आपको इहाँ पर स्पोर्स मोर्स मिल जाते है तो इसका मतलब यह है कि यह स्मार्ट पॉच आपको कहीं पे भी बोर होने नहीं देगा क्योंकि इसके अंदर आपको इतनी सारी चीज़ें मिल रही है आप गेम्स भी केल सकते हैं इसके अंदर इन बिल्ट आपको गेम्स का भी ऑप्शन मिल जाता है ब्लुटूथ कॉलिंग है यहां पे इसका डिजाइन है वो भी काफी जादा अच्छा है राउंड शेप में आपको इस वाच मिल रहा है प्राइस भी काफी जादा रीजनेबल है आप इसको चेक आउट कर सकते हैं यहां पे आप काफी ओजी ली आप अप इसको ट्राक कर सकते हो यह जो फिट्नेस बाल्ड है यह आपको रेक्टाैगल शेप में मिल जाता है डिफिर्ट आपको यहां पे स्ट्रप२ मिल जाते हैं प्लस यहाँ पे आपको auto brightness का भी option मिल जाता है, अगर आप यहाँ तो indoor, outdoor यूज़ कर रहे हैं, तो यह अपने आपी brightness को adjust कर लेता है, तो यहाँ पे आपको amoled display मिल जाती है, with 2.5D curved glass के साथ, यहाँ पे आपको 13 days का battery backup मिल जाता है, जिसमें आप 65% charge कर सकते हैं, within 30 minutes, यहाँ अपना health track कर सकते है, fitness tracking कर सकते है, with Samsung health app के through, तो यह बाकी सारी चीज़े आपको यहाँ पे मिल जाती है, प्लस अगर आप यहाँ पर always on display यूज़ करते है, तो आपको battery backup है, वो साथ से 8 दिन का मिलता है, लेकिन अगर आप इसको normal यूज़ करते हैं, तो 13 days का आपको यहाँ battery backup मिल जाता है, यानि यह charging की ज़रुवत नहीं है, बाकी यह काफी अच्छा fitness band है, आप definitely try कर सकते हैं इसको, तो price range की बात कीज़े तो 449 इसका price range है, लेकिन उसके according आपको specification अच्छी देखने को मिल जाती है, तो आप definitely इसे try out कर सकते हैं, अब जो last smart watch है, जो 5th number पे है, वो CMF by Nothing Pro 2, यह newly smart watch है and काफी जादा unique है, काफी premium आपको यह look देने वाली है, वैसे भी Nothing ने काफी phone launch करे है, वो phones भी अच्छे है, even watch भी काफी जादा अच्छी है, तो definitely आप इस smart watch को भी try out कर सकते हैं, specification की बात की जाएं, तो यहाँ पे आपको 1.32 inches की AMOLED डिस्पले मिल जाती ह GPS, inbuilt आपको यहाँ पे GPS भी मिल जाता है, 11 days का battery backup है, functional crown आपको दे रखे हैं, इसके अलावा यहाँ पे आपको gesture से आपको इसको control कर सकते है, Bluetooth calling का support है with AI noise reduction, यहाँ पे एक चीज जरूर है जो इस smart watch को काफी जादा different बना देती है दूसरे smart watches से, वो यह है कि यहाँ पे आपको interchangeable आपको bezels मिल जाता है, या फिर अगर आपको मोटे bezels चाहिए, तो आप उस चीज को customize कर सकते हो, अगर आपको bezels मोटे नहीं चाहिए, तो आप उस चीज को भी customize कर सकते हो, तो यह काफी जादा unique है, वो काफी जादा unique है CMF by Nothing Pro 2 में, इसके लावा यहाँ पे आपको different straps के option मिल जाते हैं, प्रस जो price range है, वो भी आपको 5000 के around cost करने माला है, लेकिन उसके हिसाब से, यह जितने भी मैंने आपको smartwatch बताई, यह काफी जादा unique है, अगर आपको एक round shape में, एक multifunctional वाला smartwatch चाहिए, जो की अभी newly launched हुआ है, वो भी CMF by Nothing Pro 2 को आप यहाँ पे definitely consider कर सकते है काफी अच्छा option है, तो दोस्तों यहाँ पे आपको मैंने 5 smartwatches बताई हैं, जो अभी के time पे काफी जादा best हैं, luxurious है, जो आप इनको buy कर सकते हो, गर आपको किसी को gift करना है, या फिर खुद के लिए भी आप इसको buy कर सकते हो, और इन सभी के जो link है, वो आप मेरे description box में में जाएंगे, तो जरूर जाके वहाँ से check out करिए, तो इन में से आपको कौनसी smartwatch जादा अच्छी लगे, ये चीज़ आप मुझे comment section में बता सकते हैं, या फिर आपने इन में से कौनसी smartwatch buy करिए, क्या आपका user experience रहा है, ये चीज़ भी आप में से शेर कर सकते हैं, बाकी जर खरते हैं, ये बיृद बाकी अपको कर मी येद्धिन से कर सकते शार्णेद के ये अधाने थादी में से इन में से रहाँोप ब्सक्ते हैं, ये आपको कि इन में से कौन ako।